Hello students, I am Anil Kumar from Shastri senior secondary school. अपने पढ़ रहे हैं ट्वेल्थ क्लास का सब्जेक्ट इतिहास। इतिहास में पढ़ रहे हैं अपने पहला अध्याय भारत का वैभव पुराण अतीत। इस लेसन में अपने अब तक पढ़ चुके हैं कि भारतीय इतिहास को जानने के स्रोत कौन-कौन से थे। भारतीय इतिहास को जानने के दो स्रोतों के बारे में हमने पढ़ा था। पहला साहित्यिक स्रोत, दूसरा पुरातात्विक स्रोत। उसके बाद हमने पढ़ा कि प्राचीन काल में भारत को किन-किन उपाधियों से विभूषित किया गया था और क्यों किया गया था। उसके बाद हमने पढ़ा भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति का प्रचार विश्व के कौन-कौन से देशों में हुआ था। उसके बाद हमने पढ़ा पाषाणकालीन मानव सभ्यता के बारे में, भारत में पूरा पाषाणकालीन, मध्य पाषाणकालीन और नव पाषाणकालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं। आज अपने पढ़ने जा रहे हैं सिंधु सरस्वती सभ्यता के बारे में। इस सभ्यता का कालक्रम कार्बन पद्धति के अनुसार 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक का माना गया है। ये सभ्यता आज से लगभग साढ़े चार हजार या पाँच हजार वर्ष पूर्व हुई थी। इस प्राचीन सभ्यता की कौन-कौन सी विशेषताएं थी, यहाँ का मानव जीवन किस प्रकार का था, समाज किस प्रकार का था, इन सब के बारे में अपने आज चर्चा करेंगे। इस सभ्यता की सर्वप्रथम जानकारी ब्रिटिश काल में 1856 में मिली थी। 1856 में लाहौर में एक रेलवे लाइन बिछाने का कार्य चल रहा था। उस रेलवे लाइन के लिए पत्थरों की जब आवश्यकता महसूस हुई तो आसपास के क्षेत्रों की पत्थरों के लिए खुदाई की गई थी। इस खुदाई के दौरान कई स्थानों से मानव निर्मित ईंटें मिली थी। इस कारण 1856 में सर्वप्रथम अंग्रेजों ने ये अनुमान लगाया कि यहाँ पर कभी कोई सभ्यता रही होगी। इस कार्य की जांच हेतु ब्रिटिश काल में 1861 ईस्वी में भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई थी। इस पुरातत्व विभाग का निदेशक बनाया गया था अलेक्जेंडर कनिंघम को।
1904 में इस विभाग का निदेशक बने थे सर जॉन मार्शल और इन्हीं के नेतृत्व में सर्वप्रथम उत्खनन कार्य शुरू किया गया था इस सभ्यता के क्षेत्रों का। यह सभ्यता दो नदियों के मध्य विकसित हुई थी, एक सिंधु नदी और दूसरी सरस्वती नदी। इन दोनों नदियों के मध्य विकसित होने के कारण इस सभ्यता को सिंधु सरस्वती सभ्यता नाम दिया गया था। सिंधु नदी का उद्गम कैलाश पर्वत के पास मानसरोवर झील से होता है और यहाँ से निकल कर ये कुछ दूरी जम्मू कश्मीर में बहती है। उसके बाद ये संपूर्ण पाकिस्तान में बहती हुई अरब सागर में विलीन हो जाती है। इसी तरह से दूसरी नदी है सरस्वती नदी। इसका उद्गम हिमालय पर्वत की ही शिवालिक श्रेणी से माना गया है। शिवालिक श्रेणी से निकलकर यह नदी हरियाणा, राजस्थान और गुजरात होती हुई अरब सागर में विलीन होती थी। सरस्वती नदी वर्तमान में विलुप्त हो चुकी है। सरस्वती नदी के शोध हेतु एक अभियान चलाया जा रहा है वी एस वाकणकर के नेतृत्व में। वी एस वाकणकर इस नदी के प्रवाह क्षेत्र और इस प्रवाह क्षेत्र में कौन कौन से क्षेत्र आते थे, इन सब की जानकारी हेतु शोध कार्य चला रहे हैं। तो सिंधु और सरस्वती नदियों के मध्य यह सभ्यता विकसित हुई थी, आज से लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व। इस सभ्यता का पहला स्थल 1921 में हड़प्पा नामक खोजा गया था। हड़प्पा के कारण ही इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। इसी तरह से इस सभ्यता का दूसरा स्थल 1922 में मोहनजोदड़ो खोजा गया। मोहनजोदड़ो की खोज राखाल दास बनर्जी ने की थी और हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने की थी। इसके बाद एक और क्षेत्र खोजा गया, कालीबंगा। स्वतंत्रता के बाद भारत में खोजा गया पहला स्थल है कालीबंगा। कालीबंगा की खोज उन्नीस सौ तिरपन में अमलानंद घोष ने की थी। तो इस प्रकार ये प्रमुख क्षेत्र है इस सभ्यता का उत्तरी केंद्र मांडा जम्मू कश्मीर में माना गया है और दक्षिणी छोर दैमाबाद महाराष्ट्र तक माना गया है। इस सभ्यता का पूर्वी छोर मेरठ उत्तर प्रदेश माना गया है और पश्चिमी किनारा है वो बलूचिस्तान में सूतका गेडोर नामक स्थान को माना गया है। इन चार क्षेत्रों के मध्य यह सभ्यता विकसित हुई थी। इस सभ्यता के अब तक कुल खोजे गए स्थानों में से 917 स्थान भारत में है और चार सौ इक्यासी स्थान पाकिस्तान में खोजे जा चुके हैं और दो स्थान अफ़गानिस्तान में खोजे जा चुके हैं। इस सभ्यता का एक विकसित बंदरगाह भी था, लोथल, जो गुजरात में है और यहाँ से इस सभ्यता के लोग अन्य देशों के साथ में व्यापार करते थे। आइए अब चर्चा करते हैं सिंधु सरस्वती सभ्यता की कुछ प्रमुख विशेषताओं के बारे में। पहली विशेषता है स्थापत्य कला। स्थापत्य कला में निर्माण कार्यों को शामिल किया जाता है। सिंधु सरस्वती सभ्यता काल की बात करें तो स्थापत्य कला में पहली विशेषता है नगर नियोजन। सिंधु सरस्वती सभ्यता के नगर इतने सुव्यवस्थित और नियोजित तरीके से बसाए गए थे जितने वर्तमान में भी देखने को नहीं मिलते हैं। इस सभ्यता के नगर दो भागों में बंटे हुए थे। एक भाग में शासक निवास करते थे और दूसरे भाग में साधारण लोग। इस सभ्यता की सड़कें आपस में समकोण पर काटती थी और सुव्यवस्थित और नियोजित तरीके से ये नगर बसे हुए थे। इन नगरों में विशाल स्नानागार देखने को मिलते हैं। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और भी अन्य कई स्थानों से विशाल स्नानागार के अवशेष मिले हैं। इसी तरह से अनाज रखने के लिए अन्न भंडार भी देखने को मिले हैं। मोहनजोदड़ो से एक विशाल इमारत मिली है जो एक विशाल अन्नागार था। धोलावीरा से एक स्टेडियम के अवशेष मिले हैं और जलाशय के भी अवशेष मिले हैं। विशाल गोदीबाड़ा, गोदीबाड़ा यानी बंदरगाह, और बंदरगाह के अवशेष लोथल गुजरात से मिले हैं। यानी गुजरात का लोथल बंदरगाह सिंधु सरस्वती सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था। इसके बाद दूसरी विशेषता है कला, लिपि और विज्ञान। कला की बात करें तो सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन कई मूर्तियाँ मिली है, मुहरें मिली है और मणके भी मिले हैं। मूर्तियों, मुहरों और मणकों पर तत्कालीन कला अपने को देखने को मिलती है। मुहरों पर छोटे बड़े 2500 लेख प्राप्त हो चुके हैं। इसी तरह सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन लिपि, यहाँ की लिपि भाव चित्रात्मक थी, यानी चित्रों के द्वारा समझाया जाता था। इस लिपि को अब तक पढ़ा नहीं जा सका है, यानी सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका। सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन विज्ञान की बात करें तो यहाँ के लोग गुणा, जोड़, घटाव आदि गणितीय संक्रियाओं से परिचित थे। यहाँ के लोग शल्य चिकित्सा से भी परिचित थे। छह छेद वाली एक खोपड़ी के अवशेष मिले हैं, जिससे अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ के लोग शल्य क्रिया भी करते थे। धातु विज्ञान, अनेक प्रकार की धातुओं का मिश्रण करके बर्तन, मूर्तियाँ और अन्य कई पात्र बनाए जाते थे। सिंधु सरस्वती सभ्यता की तीसरी विशेषता है आर्थिक जीवन। आर्थिक जीवन में यहाँ के लोग कृषि कार्य करते थे। कृषि उन्नत अवस्था में थी, गेहूँ जौ का उत्पादन किया जाता था। और प्राचीन काल से अपने को पता है भारत एक कृषि प्रधान देश है। सिंधु सरस्वती सभ्यता का भी जो आर्थिक जीवन है उसका मुख्य आधार कृषि ही था। व्यापार, बंदरगाह के अवशेष मिले हैं लोथल से, और इस बंदरगाह से विश्व के अनेक सभ्यताओं से, जैसे मिस्र की सभ्यता और ईरान, फारस, यूनान आदि सभ्यताओं के साथ में भारत का व्यापार होता था। उद्योग, धातु उद्योग, मणका उद्योग, मूर्ति निर्माण उद्योग, बर्तन उद्योग, वस्त्र उद्योग, इस तरह के कई उद्योग भी सिंधु सरस्वती सभ्यता काल में विकसित अवस्था में थे। चौथी विशेषता है सामाजिक जीवन। सिंधु सरस्वती कालीन जो समाज था वह कई वर्गों में बंटा हुआ था। एक शासक वर्ग था, एक श्रमिक वर्ग था, मजदूर वर्ग, कृषक वर्ग, व्यापारी वर्ग, इस तरह के अलग अलग समाज में वर्ग हुआ करते थे। सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन परिवार मातृसत्तात्मक होता था, यानी माता की भूमिका महत्वपूर्ण थी, माता को ही परिवार का मुखिया माना जाता था।
पांचवी विशेषता है धार्मिक जीवन। सिंधु सरस्वती सभ्यता के लोग प्राकृतिक शक्तियों के उपासक थे, जैसे वृक्ष पूजा, अग्नि पूजा, जल पूजा। इस तरह से प्राकृतिक शक्तियों को ही दैवीय शक्तियाँ मानकर उनकी उपासना करते थे। सिंधु सरस्वती कालीन धार्मिक जीवन में यज्ञ के भी अवशेष मिले हैं, जैसे कालीबंगा। कालीबंगा से कई अग्नि वेदिकाएँ मिली है, जिससे अनुमान लगाया जा सकता है कि इस सभ्यता के लोग यज्ञ भी करते थे। छठी विशेषता है राजनीतिक जीवन। सिंधु सरस्वती कालीन राजनीतिक जीवन की कोई स्पष्ट जानकारी नहीं मिली है। फिर भी नगर का दो भागों में बंटा होना, एक में दुर्ग के अवशेष और एक जनसाधारण के लोगों के लिए था। तो इससे अपने अनुमान लगा सकते हैं कि उस समय शासक वर्ग हुआ करता था और अच्छी प्रशासनिक व्यवस्था के कारण ही इस तरह का नगर नियोजन और व्यापार और आर्थिक संपन्नता, समाज में समानतापूर्वक रहन सहन, ये सब एक प्रशासन के कारण ही हो सकता है। इस आधार पर अनुमान लगा सकते हैं कि सिंधु सरस्वती सभ्यता का राजनीतिक जीवन उन्नत अवस्था में था और समानता पर आधारित था। आइए सिंधु सरस्वती सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं का विस्तार से अध्ययन करते हैं। सबसे पहले चर्चा करते हैं नगर नियोजन के बारे में। सुनियोजित नगर नियोजन यहाँ की प्रमुख विशेषता थी। प्रत्येक नगर में ऊँचे चबूतरे पर गड्ढी यानी दुर्ग और नीचे समतल भाग पर नगर हुआ करता था। दुर्ग या गढ़ में राजा, पुरोहित और अन्य प्रमुख व्यक्ति निवास करते थे। दुर्ग के चारों ओर मोटी दीवार का परकोटा होता था। परकोटे की दीवार काफ़ी चौड़ी थी। नीचे समतल नगर यानी नगर के दूसरे भाग में समतल स्थान पर एक नगर बसा हुआ था। नगर में एक दूसरे पर एक दूसरे को समकोण पर काटती हुई चौड़ी सड़कें होती थी, जिनकी चौड़ाई नौ फीट से लेकर चौंतीस फीट तक हुआ करती थी। एक सड़क चौंतीस फीट की मिली है, जो संभवतः राजमार्ग रहा होगा। गलियाँ एक से दो पॉइंट दो मीटर तक होती थी। कालीबंगा की सड़कें एक पॉइंट आठ, तीन पॉइंट छः, पाँच पॉइंट चार व सात पॉइंट दो मीटर चौड़ी होती थी। बड़ी ईंटों की आकृति का अनुपात, यानी इस सभ्यता के लोग भवन है ईंटों के द्वारा बनाते थे और ईंटों का आकार संभवतः एक अनुपात दो अनुपात चार हुआ करता था।
सामान्य ईंटें साढ़े सात इंटू पंद्रह इंटू तीस इंच की हुआ करती थी। ये एक विशाल गोदीवाड़ा दिखाई दे रहा है, यानी एक बंदरगाह है। इसमें पानी इकट्ठा है और यहाँ पे जहाज़ आते थे और जाते थे यहाँ से। दूसरी तरफ़ ये एक स्नानागार के अवशेष मिले हैं मोहनजोदड़ो से। दुर्ग के परकोटे के लिए जो ईंटें थी, उनका अनुपात दस अनुपात यानी दस इंटू बीस इंटू चालीस इंच की थी। दुर्ग के परकोटे के लिए जो ईंटें काम में ली जाती थी, उनका आकार सामान्य ईंटों से बड़ा हुआ करता था। न, नालियों से पानी की निकासी की उचित व्यवस्था थी, यानी जल निकास प्रणाली है सिंधु सरस्वती सभ्यताओं की प्रमुख विशेषता मानी जाती है। इतनी अच्छी जल निकास की प्रणाली थी कि वर्तमान में भी अन्य देशों में या कई देशों में इस तरह की प्रणाली है नहीं मिलती। पक्की ईंटों से मिस्रवासी भी परिचित नहीं थे, यानी जब सिंधु सरस्वती सभ्यता के लोग पक्की ईंटों से भवन बनाते थे, उस समय मिस्र सभ्यता के जो लोग थे वो पक्की ईंटों से परिचित नहीं थे। साधारणतः प्रत्येक घर में तीन चार कक्ष, स्नानागार, शौचालय, पाठशाला और एक कुआँ बना होता था। मध्य में आँगन होता था। प्रत्येक घर में जल निकासी के लिए नालियों का उचित प्रबंध था। ये सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन नगर नियोजन है। ये ऊपरी भाग है जहाँ पे एक दुर्ग दिखाई दे रहा है और ये नीचे का हिस्सा जहाँ पर सामान्य लोग निवास करते थे। ये लोथल में जल निकास प्रणाली के लिए एक नाली बनाई गई दिखाई गई है। दूसरे चित्र में भी एक कुआँ दिखाई दे रहा है। जल निकासी के लिए नाली भी दिखाई दे रही है और स्नानागार के अवशेष मिले हैं। ये हड़प्पा से मिले हैं। प्राचीन सभ्यताओं में जल निकास की जितनी सुंदर व्यवस्था सिंधु सरस्वती सभ्यता में थी, उतनी विश्व में कहीं भी देखने को नहीं मिलती। घरों के पानी की निकास नालियों से होता था। नालियाँ गंदे पानी को नगर से बाहर पहुंचाती थी। बड़ी नालियाँ ढकी हुई थी। नालियों को जोड़ने के लिए वह प्लास्टर में मिट्टी, जिप्सम व चूने का प्रयोग होता था। सड़कों की नालियों में मेन होल तरमोखे भी मिले हैं, यानी नालियों की साफ़ सफ़ाई के लिए जगह भी छोड़ी जाती थी, जिसे मेन होल या तरमोखे कहा जाता है। नालियों के बीच बीच में चैम्बर या सोस गर्त भी बने हुए थे, यानी नाली के ऊपरी हिस्से में होल बने हुए थे जिनसे इनकी साफ़ सफ़ाई की जा सकती थी, और बीच बीच में नाली के निचले हिस्से में कई गहरे गड्ढे, जिन्हें चैम्बर कहा गया है, गड्ढे भी मिले हैं। इन गड्ढों का काम होता था कि साफ़ सफ़ाई के लिए जो कूड़ा कचरा बहकर आता था वो इन चैम्बर में इकट्ठा हो जाता था, बाद में इन्हें साफ़ किया जा सकता था। इसलिए जो निकास, जल निकास प्रणाली थी उसके अंतर्गत नालियों का प्रयोग होता था और नालियों में मेन हॉल भी देखने को मिले और चैम्बर भी होते थे। ये धोलावीरा का एक स्थान है और यहाँ भी एक ये बड़ी नाली दिखाई दे रही है। रथ की आकृति मिली है, दैमाबाद महाराष्ट्र से ये एक आकृति है और इस तरह के रथ हुआ करता था सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन। विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो का यह महत्वपूर्ण भवन है जिसका आकार उनचालीस इंटू तेईस इंटू आठ फीट है। इसमें ईंटों की सीढ़ियाँ बनी हुई है, तीन तरफ़ बरामदे हैं, फर्श व दीवार पर ईंटों का प्रयोग है। पास में ही कुएँ के भी अवशेष है जो जल का मुख्य स्रोत था। उत्तर की ओर छोटे छोटे आठ स्नानागार भी बने हुए हैं। विशाल अन्न भंडार हड़प्पा व मोहनजोदड़ो से विशाल अन्नागार के अवशेष मिले हैं। मोहनजोदड़ो का अन्नागार पैंतालीस पॉइंट इकहत्तर इंटू पंद्रह पॉइंट तेईस मीटर का था। दो खंड में ये विभाजित था। दो खंडों में विभाजित हड़प्पा के अन्नागार का क्षेत्रफल पचपन इंटू तैंतालीस मीटर है, जो पानी से बचाव हेतु ऊँचे चबूतरे पर बना हुआ है। प्रत्येक में छः छः की दो पंक्तियाँ, यानी छः छः भवनों की दो पंक्तियाँ हैं। दोनों के मध्य तेईस फुट की दूरी है। इसका प्रवेश द्वार रावी की ओर से था, यानी रावी नदी की ओर इसका प्रवेश द्वार था। ऐसे अनागार मेसोपोटामिया के नगरों में भी मिले हैं। तो इस प्रकार हड़प्पा व मोहनजोदड़ो दोनों स्थानों से विशाल अन्न भंडार के अवशेष मिले हैं, जिनमें बड़ा अन्न भंडार था हड़प्पा में पचपन इंटू तैंतालीस मीटर का था।
विशाल जलाशय व स्टेडियम। धोलावीरा के उत्खनन से 16 छोटे बड़े जलाशय प्राप्त हुए हैं, जिनसे हमें तत्कालीन जल संग्रहण व्यवस्था की जानकारी होती है। दुर्ग के दक्षिण में शिला को काटकर पिचानवे इंटू ग्यारह पॉइंट बयालीस इंटू चार मीटर लंबा ये जलाशय है। इस चित्र में धोलावीरा से एक जलाशय मिला है और दूसरी ओर कालीबंगा से एक जुते हुए खेत के अवशेष मिले हैं। इस तरह से ये जो हल के निशान हैं वो आज भी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा धोलावीरा से विशाल स्टेडियम के प्रमाण मिले हैं। स्टेडियम का आकार दो सौ तिरासी इंटू पैंतालीस मीटर है। स्टेडियम के चारों ओर दर्शकों के बैठने के लिए सोपान भी बने हुए हैं। समारोह स्थल दुर्ग की प्राचीर से जुड़ा हुआ है और इसकी चौड़ाई 12 मीटर है। विशाल गोदीबाड़ा, गोदीबाड़ा यानी बंदरगाह है। बंदरगाह के अवशेष लोथल से मिले हैं। लोथल से पक्की ईंटों का बना हुआ एक बंदरगाह मिला है, जिसे पुराविद एस एस राव ने खोजा था। एस एस राव ने गोदीवाड़ा या डॉकयार्ड बंदरगाह का महत्वपूर्ण हिस्से के रूप में पहचाना इसे। इसका औसत आकार दो सौ चौदह इंटू छत्तीस मीटर है। वर्तमान गहराई तीन पॉइंट तीन मीटर है। उत्तरी दीवार में बारह मीटर चौड़ा प्रवेश द्वार था, जिससे जहाज आते थे। प्रवेश द्वार भोगवा नदी से जुड़ा हुआ था। लोथल बंदरगाह का जो प्रवेश द्वार है वो गुजरात में भोगवा नदी है, उस नदी से जुड़ा हुआ था, जिससे गोदी में पानी आता था, यानी इसकी जो तलहटी तलहटी थी उसमें पानी आता था। राव लिखते हैं कि लोथल की गोदी फिनीशिया और रोम की गोदियों से कहीं अधिक विकसित और प्राचीनतम थी। इस तरह के जो विकसित बंदरगाह के अवशेष है वो अन्य कई अन्य जो समकालीन इसकी विश्व सभ्यताएँ थी उनमें नहीं थी। लोथल का डॉकयार्ड वर्तमान विशाखापट्टनम से भी बड़ा था। तो इस तरह से ये विकसित बंदरगाह लोथल के अवशेष मिले हैं। इस प्रकार हम सिंधु सरस्वती सभ्यता की स्थापत्य कला के बारे में पढ़ चुके हैं। स्थापत्य कला में हमने नगर नियोजन पढ़ा था, विशाल स्नानागार, अन्नागार, जलाशय स्टेडियम और विशाल गोदीबाड़ा यानी बंदरगाह के बारे में जानकारी हासिल कर रहे हैं। अब अपने पढ़ेंगे सरस्वती, सिंधु सरस्वती सभ्यता की कला, लिपि और विज्ञान के बारे में।
सिंधु सरस्वती सभ्यता की कला, लिपि व विज्ञान। यहाँ की सभ्यता से प्राप्त अवशेषों में पत्थर की मूर्तियाँ, मणके, मृदभांड, मुहरें, कांस्य की मूर्तियाँ व पात्र यहाँ की कला के उत्कृष्ट प्रमाण है। यानी सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन कला मणकों पे देखी जा सकती है। मृदभांड, मुहरें, कांस्य की मूर्तियाँ, पात्र आदि पे इस सभ्यता की कला को देख सकते हैं। यहाँ से सेलखड़ी की योगी की मूर्ति, सेलखड़ी यानी एक विशेष प्रकार की मिट्टी से तैयार की गई मूर्ति जिसे सेलखड़ी कहा जाता था, सेलखड़ी से मूर्तियाँ बनाई जाती थी। नर्तकी की, कांस्य की और मिट्टी की दोनों मूर्तियाँ मिली है, यानी मूर्तियाँ कांस्य की भी बनाई जाती थी और मिट्टी की भी बनाई जाती थी। कांस्य की मूर्ति की ऊंचाई साढ़े ग्यारह सेंटीमीटर है। मृण मूर्तियों का विशाल भंडार, मृण मूर्तियाँ यानी मिट्टी से बनी हुई मूर्तियाँ, मृण मूर्तियों का विशाल भंडार उस समय की विकसित मूर्तिकला का प्रतीक है। कुबड़दार बेल की मूर्तियाँ भी कला की प्रतीक है। मुहरों पर किए गए चित्रण से यहाँ के निवासियों की चित्रकला के प्रति रुचि की जानकारी मिलती है। ये इस चित्र में एक मृण मूर्ति दिखाई दे रही है, यानी ये मिट्टी की बनी हुई मूर्ति, एक मृद पात्र यानी मिट्टी का बना हुआ पात्र भी दिखाई दे रहा है। इन सबसे अपने को सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन कला की जानकारी मिलती है। इस सभ्यता से जो मुहरें प्राप्त हुई है उनका अग्रभाग पर पशु का अंकन संक्षिप्त लेख उत्कीर्ण है। पीछे एक गुंडी बनी हुई है जो संभवतः टांगने के काम आती थी। यानी जो मुहरें मिली है, मुहरों के अग्रभाग पे पशु पक्षियों के चित्र मिले हैं, साथ में कुछ एक लेख भी लिखा हुआ मिला है। पीछे का भाग है उसमें एक खुंडी लगी हुई होती थी जो संभवतः टांगने के काम आती थी। सिंधु लिपि का विश्वसनीय अध्ययन अभी तक नहीं हो सका है। मुहरों पर अब तक 2500 लेख उपलब्ध हो चुके हैं। सत्रह अक्षरों का सबसे लंबा व बड़े अक्षरों का अभिलेख धोलावीरा से मिला है, यानी अब तक का सबसे लंबा और बड़े अक्षरों का लेख धोलावीरा से मिला है। यहाँ की लिपि भाव चित्रात्मक थी। सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन लिपि है वो भाव चित्रात्मक थी। अपने भावों को व्यक्त करने के लिए चित्रों का प्रयोग करते थे। ये सिंधु सरस्वती सभ्यता के कुछ चित्र मिले हैं मुहरों पर बने हुए, और नीचे ये यहाँ की लिपि है जो अब तक पढ़ी नहीं जा सकी है।
बात करते हैं सिंधु सरस्वती सभ्यताकालीन विज्ञान के बारे में। विज्ञान की दृष्टि से हम कह सकते हैं कि सिंधु सरस्वती सभ्यता में गणित की संख्याओं के लिए प्रतीक चिन्ह थे, गुणा और योग जैसे अंक गणितीय प्रक्रियाओं से यहाँ के लोग परिचित थे। उत्खनन से ऐसे पदार्थों के अवशेष मिले हैं जो संभवतः औषधि के रूप में काम आते थे। कालीबंगा व लोथल से खोपड़ी के अवशेष मिले हैं। कालीबंगा से प्राप्त बालक की खोपड़ी पर छह छेद हैं। इसमें से कुछ छेद भर गए प्रतीत होते हैं। ये खोपड़ी की शल्य चिकित्सा के संकेत देते हैं, यानी छह छेद वाली ये खोपड़ी मिली है कालीबंगा से, जिससे अनुमान लगा सकते हैं कि इस सभ्यता के लोग शल्य चिकित्सा से परिचित थे। धातु विज्ञान के तथ्यों से भी परिचित थे। धातु की ढलाई, उपकरण निर्माण की विकसित विधि से ये लोग परिचित थे। मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी का कांस्य की मूर्ति, दैमाबाद से रथ की आकृति विकसित धातु विज्ञान के प्रमाण हैं। मिट्टी के बर्तन कुम्हार के चाक पर बनाए जाते थे। पकाने के लिए 2.1 मीटर चौड़ी भट्टी काम में ली जाती थी। पकाने के बाद पर उन पर गेरू रंग करके तुलिका से काले रंग की डिजाइन भी बनाई जाती थी। तो ये सिंधु सरस्वती सभ्यताकालीन कला और विज्ञान है। विज्ञान के क्षेत्र में लोग गुणा और योग जैसी अंकगणितीय प्रक्रियाओं से परिचित थे। शल्य चिकित्सा भी यहाँ के लोग परिचित थे और धातु विज्ञान से भी यहाँ के लोग परिचित थे। सिंधु सरस्वती सभ्यता के वासियों की उन्नत कृषि व्यवस्था, पशुपालन, उद्योग धंधे एवं आंतरिक एवं बाहरी व्यापार के प्रमाण मिले हैं। नवीन साक्ष्य से संकेत मिले हैं कि इस सभ्यता के लोग घोड़े से परिचित थे। सूरकोटड़ा व रणगुंडई से घोड़े के अवशेष मिले हैं। यानी सिंधु सरस्वती सभ्यता के दो स्थल हैं, सुरकोटड़ा व रणगुंडई। इन दो स्थानों से घोड़े के अवशेष मिले हैं। एस आर राव के अनुसार रंगपुर व लोथल यहाँ से भी घोड़े की मिट्टी की मूर्तियाँ मिली है। तो सिंधु सरस्वती सभ्यताकालीन दो क्षेत्र हैं, सुरकोटड़ा व रणगुंडई, यहाँ से तो घोड़े के अवशेष मिले हैं और दो क्षेत्र रंगपुर व लोथल, यहाँ से घोड़े की मूर्तियाँ मिली है। वी एस वाकणकर के अनुसार कच्छ सरस्वती नदी शोध अभियान के दौरान सरस्वती नदी के तट पर स्थित अनेक स्थानों से घोड़ों की अस्थियाँ मिली है। वी एस वाकणकर जो सरस्वती नदी शोध अभियान चला रहे हैं, उनके अनुसार कई स्थानों से कई स्थानों से घोड़े की अस्थियाँ मिली है।
इस प्रकार हम सिंधु सरस्वती सभ्यताकालीन स्थापत्य कला के बारे में जानकारी हासिल कर चुके हैं और सिंधु सरस्वती सभ्यताकालीन कला, लिपि और विज्ञान के बारे में भी जानकारी हासिल कर चुके हैं। अब अपने चर्चा कर रहे हैं आर्थिक जीवन के बारे में। आर्थिक जीवन में सबसे पहले चर्चा करते हैं उन्नत कृषि कार्य। अनेक स्थानों से प्राप्त विशाल अन्नागार संकेत देते हैं कि अन्न उत्पादन अच्छी मात्रा में होता था। उत्पादन से महानगरीय व्यवस्था का विकास हुआ था, यानी सिंधु सरस्वती सभ्यता के बड़े बड़े नगरों का विकास हुआ था कृषि उत्पादन की अधिकता के कारण। मुख्यतः उत्पादन गेहूँ, जौ और मोटे अनाजों में ज्वार, दाल, मटर, रागी, सांबा आदि का उत्पादन होता था। कपास, खजूर, तिल, चावल का भी उत्पादन होता था। जुताई के लिए लकड़ी के हल का प्रयोग होता था। प्राक हड़प्पाकालीन कालीबंगा से आड़ी व तिरछी हल की लकीरें इनसे जुता हुआ खेत मिला है। यानी कालीबंगा अपने राजस्थान के हनुमानगढ़ में कालीबंगा नामक सभ्यता स्थल है और यहाँ से जुते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं। आड़ी और तिरछी यानी दोहरी फसल के संकेत देते हैं। फसल की कटाई के लिए तांबे के हाशिए व पत्थर के फलक से कटाई की जाती थी, जो कि लकड़ी के हत्थों पर लगा हुआ था। फसल को काटने के लिए तांबे का हाशिया और पत्थर का फलक काम में लेते थे। इन पर लकड़ी का हत्था लगा हुआ था। सिंधु सरस्वती सभ्यताकालीन आर्थिक जीवन में अब अपने चर्चा करते हैं उद्योग व्यवसाय के बारे में। यहाँ से उत्खनन में तांबे और कांसे की निर्मित कलाकृतियाँ मिली है। तांबे उपकरणों में मछली पकड़ने के कांटे, आरियाँ, तलवारें, दर्पण, छेनी, चाकू, बालागर, बर्तन आदि मिले हैं। कांस्य की प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति, बैल, कुत्ते व पक्षियों की कलाकृतियाँ भी मिली है। इससे स्पष्ट होता है कि यहाँ धातु उद्योग विकसित अवस्था में था। इस प्रकार सिंधु सरस्वती सभ्यता में धातु उद्योग है वो विकसित अवस्था में था और अनेक प्रकार के उपकरण है वो धातु से बनाए जाते थे। मिट्टी के बर्तन बनाने की कला से भी परिचित थे। मणके निर्माण का उद्योग भी विकसित अवस्था में था। इनसे बने आभूषण इस सभ्यता की कला के श्रेष्ठ उदाहरण है।
लोथल व चहुंदड़ों से इसके कारखाने मिले हैं, यानी लोथल और चहुंदड़ों से मणके बनाने के बड़े बड़े कारखाने मिले हैं। ये मनके सोने, चांदी, तांबे और पीली मिट्टी, सेलखड़ी, कीमती पत्थर, सीपी, शंख आदि के बनाए जाते थे। इस सभ्यता से लगभग 2500 मोहरें मिली है, जो अधिकांशतः सेलखड़ी से बनी हुई है। इन पर पशुओं यानी एक सींग वाले पशु, बाघ, हाथी, सांड, गेंडा, पेड़ पौधे, मानव आकृतियाँ आदि के चित्र मिले हैं, जो हमें उस समय की मानव गतिविधियों और धर्म का संकेत देते हैं। सिंधु सरस्वती सभ्यता काल में वस्त्र उद्योग भी उन्नत अवस्था में था। कपास की खेती के वह वस्त्र के प्रमाण भी मिले हैं। कताई बुनाई की तकलियाँ व तकुए भी मिले हैं। आर्थिक जीवन में अब अपने चर्चा करते हैं कृषि और उद्योग के बाद में व्यापार एवं वाणिज्य पर। इस समय आंतरिक एवं विदेशी व्यापार दोनों ही उन्नत अवस्था में था। ताम्र ताम्र खनिक, रतन, उपरतन एवं धातु निर्मित सामग्री, पात्र, उपकरण, आभूषण आदि का व्यापार होता था। संभवतः तांबा राजस्थान के गणेश्वर से, सोना मैसूर से, चांदी ईरान से और अफगानिस्तान से, मणके बनाने के लिए कीमती पत्थर गुजरात व महाराष्ट्र से मंगवाए जाते थे। इस प्रकार सिंधु सरस्वती सभ्यता के लोग थे, उनका व्यापार राजस्थान के गणेश्वर, मैसूर, ईरान, अफगानिस्तान, गुजरात, महाराष्ट्र आदि क्षेत्रों में आपस में होता था। इस तरह से व्यापार, आंतरिक व्यापार भी होता था और विदेशी व्यापार भी होता था। मेसोपोटामिया से यहाँ के लोगों के व्यापारिक संबंध थे। इसकी जानकारी मेसोपोटामिया से प्राप्त एक अभिलेख से होती है। सिंधु वासियों के लिए मेलुहा शब्द का प्रयोग हुआ है, यानी मेसोपोटामिया से एक अभिलेख मिला है जिसमें सिंधु वासियों के लिए मेलुहा शब्द का प्रयोग हुआ है। इससे ये अनुमान लगा सकते हैं कि मेसोपोटामिया की सभ्यता से सिंधु सरस्वती सभ्यता का व्यापार होता था। मेसोपोटामिया के विभिन्न नगरों से सिंधु सरस्वती सभ्यता की लगभग 24 मोहरें मिली है। लोथल से एक बटन के समान गोलाकार मोहर मिली है। ऐसी मोहरें बहरीन द्वीप, फारस की खाड़ी और मेसोपोटामिया के उपनगरों से मिली है।
तो इस तरह से मेसोपोटामिया और फारस और अन्य विभिन्न नगरों से भी सिंधु सरस्वती सभ्यता की मोहरें मिली है, जिससे अनुमान लगा सकते हैं कि इस सभ्यता का व्यापार मेसोपोटामिया की सभ्यता से होता था। व्यापार के लिए वस्तु विनिमय एवं माप तोल की एक निश्चित व्यवस्था थी, यानी व्यापार वस्तु विनिमय के द्वारा होता था और माप तोल की एक निश्चित व्यवस्था थी। प्राप्त अवशेषों के आधार पर बाट का आकार घनाकार व गोलाकार था। ये चर्ट जैसार व अगोट के अगेट के बने हुए थे, यानी बाट है चर्ट जैसार व अगेट के मिश्रण से बने हुए थे। बाट एक श्रृंखला में क्रमशः बढ़ते क्रम में एक, दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस और चौंसठ तक की इकाइयों में बंटे हुए थे। हमने सिंधु सरस्वती सभ्यता की विशेषताओं में स्थापत्य कला, सिंधु सरस्वती सभ्यता कला और लिपि विज्ञान और आर्थिक जीवन के बारे में जानकारी हासिल कर ली है। अब अपने पढ़ रहे हैं सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन सामाजिक जीवन के बारे में। सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन सामाजिक जीवन की प्रमुख विशेषताएं। सिंधु सरस्वती सभ्यता के अवशेषों से हमें जानकारी मिलती है कि उस समय के समाज में शासक व महत्वपूर्ण कर्मचारी वर्ग, सामान्य वर्ग, श्रमिक वर्ग, कृषक वर्ग था। यानी समाज में कई तरह के वर्ग थे, शासक वर्ग, कर्मचारी वर्ग, सामान्य वर्ग, श्रमिक वर्ग व कृषक वर्ग। शासक व महत्वपूर्ण कर्मचारी गढ़ी यानी दुर्ग में रहते थे और अन्य वर्ग के लोग नगर वाले भाग में रहते थे। समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार थी। मातृ देवी की मिट्टी की मूर्ति प्राप्त हुई है, जिससे समाज में नारी का महत्व और परिवार के मातृसत्तात्मक होने की जानकारी मिलती है। सूती वस्त्रों के भी प्रमाण मिले हैं। यहाँ के स्त्री एवं पुरुष दोनों ही आभूषण प्रेमी थे। मणके द्वारा बने यहाँ के आभूषण काफ़ी प्रसिद्ध है। एक मुद्रा पर ढोलक का चित्र सिंधु सरस्वती सभ्यता की वाद्य कला की जानकारी उपलब्ध करवाता है। आखेट व संगीत के भी प्रमाण मिले हैं। तो इस प्रकार ये सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन सामाजिक जीवन है, जिसमें समाज कई वर्गों में बंटा हुआ था। परिवार सबसे छोटी इकाई थी, नारी का काफ़ी महत्व था और समाज मातृ मातृसत्तात्मक था। स्त्री और पुरुष दोनों आभूषण प्रेमी थे। वाद्य कला की भी अपने को जानकारी मिलती है। आखेट व संगीत के भी प्रमाण मिले हैं। अब चर्चा करते हैं सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन धार्मिक जीवन के बारे में।
वृक्ष, जल व पशु पूजा। सिंधु सरस्वती सभ्यता के लोग प्राकृतिक शक्ति के उपासक थे। वृक्षों के भीतर रहने वाली आत्मा के रूप में वृक्ष पूजा का इस समय प्रचलन था। एक मुहर में देवता को दो पीपल के वृक्ष के मध्य दिखाया गया है। सात मानव आकृतियाँ उसकी पूजा कर रही है। सिंधु सरस्वती सभ्यता का प्राचीन धर्म के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। मातृ देवी की उपासना, पशुपतिनाथ की कल्पना, वृक्ष पूजा, मूर्ति पूजा, जल की पवित्रता, तप के योग परंपरा आदि यहाँ की प्रमुख विशेषताएँ थी, जो आज भी हमारे जीवन में देखने को मिलती है। ये सिंधु सरस्वती सभ्यता के धार्मिक जीवन की विशेषताएँ थी। प्राकृतिक शक्तियों की पूजा करते थे, वृक्ष पूजा करते थे, पशु पूजा करते थे, मातृ देवी की उपासना करते थे। जल की पवित्रता का विशेष महत्व था। तप और योग का भी जीवन में विशेष महत्व था। ये यहाँ की प्रमुख धार्मिक जीवन की विशेषताएँ हैं। हड़प्पा से प्राप्त एक मूर्ति के गर्भ से एक पौधा निकलता हुआ संभवतः यह पृथ्वी माता का रूप है। सिंधु सरस्वती सभ्यता से प्राप्त एक मुहर पर एक पुरुष आकृति पद्मासन में बैठी है। इसके एक तरफ़ हाथी व बाघ है, दूसरी तरफ़ भैंसा व गेंडा है, नीचे हिरण है। यानी सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन एक पुरुष की आकृति मिली है जो पद्मासन मुद्रा में बैठा हुआ है, जिसके एक तरफ़ हाथी और बाघ है, दूसरी तरफ़ भैंसा व गेंडा है, नीचे की तरफ़ हिरण दिखाया गया है। एक अन्य मोहर में योगी की मुद्रा में व्यक्ति की यह आकृति त्रिमुखी और त्रिशृंगी है, नाग द्वारा पूजा करते हुए दिखाए गए हैं। तो ये पूजा का विशेष प्रकार का महत्व था सिंधु सरस्वती सभ्यता काल में। तप, योग व यज्ञ, कालीबंगा, बनवाली, राखीगढ़, लोथल। यहाँ उत्खनन में अग्निकुंड और अग्निवेदिकाएँ मिली है। कालीबंगा, बनवाली, राखीगढ़ और लोथल से अग्निकुंड व अग्निवेदिकाएँ मिली है, जो इस बात का प्रमाण है कि यहाँ के लोग यज्ञ भी करते थे। पद्मासन में बैठे योगीश्वर की मूर्ति मिली है। इसके अलावा भिन्न भिन्न योगासन मुद्राओं में मिट्टी की कई मूर्तियाँ मिली है। यहाँ से प्राप्त मोहरों पर एक सींग वाले वृषभ, इसका काफ़ी चित्रण मिलता है। इसके अलावा कुबड़दार बेल, बिना कुबड़दार बेल, बाघ, हाथी आदि का चित्रण मिलता है। बाद में पशुओं की देव के रूप में पूजा होने लगी थी।
विभिन्न पशु देवताओं के वाहन के रूप में प्रसिद्ध हुए। मोहनजोदड़ो से प्राप्त विशाल स्नानागार इस सभ्यता की जल की पवित्रता और स्नान ध्यान की परंपरा का प्रतीक है। ये सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन धार्मिक जीवन था। पशु पूजा के प्रमाण मिले हैं अपने को। पद्मासन मुद्रा में बैठे हुए योगेश्वर की मूर्ति मिली है, जो संभवतः शिव की मूर्ति मानी जाती है। एक सींग वाले और कुबड़दार बेल का विशेष महत्व था। सिंधु सरस्वती सभ्यता कालीन राजनीतिक जीवन। यद्यपि यहाँ की राजनीतिक व्यवस्था की स्पष्ट जानकारी नहीं है, सिंधु सरस्वती सभ्यता वासियों की मूल रुचि व्यापार करना था। प्रशासनिक दृष्टि से साम्राज्य के चार बड़े केंद्र रहे होंगे, एक हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा और लोथल। ये चार सिंधु सरस्वती सभ्यता के केंद्र थे। सुव्यवस्थित नगर नियोजन, स्वच्छता, जल संरक्षण आदि प्रतीकों से प्रतीत होता है। पूर्ण एवं कुशल राजसत्ता नियंत्रण के प्रमाण मिलते हैं। यानी नियोजित नगर नियोजन, स्वच्छता, जल संरक्षण आदि से यह अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ एक कुशल और पूर्ण राजसत्ता का नियंत्रण था। व्यवस्थित नगरपालिका प्रशासन के भी संकेत मिलते हैं। अस्त्र शस्त्र अधिक संख्या में न मिलना यहाँ के निवासियों की शांति प्रियता के संकेत देते हैं। यानी अस्त्र शस्त्र है, अधिक संख्या में नहीं मिले हैं, इससे अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ के लोग शांतिप्रिय शांतिप्रिय जीवन व्यतीत करते थे। हथियारों में कांसे की आरी, तांबे की तलवारें, भालों के अग्रभाग, कटारें, चाकू, बाणागर मिले हैं। भारतीय सभ्यता के प्रमाण हमें उस समय की विदेशी संस्कृतियों में देखने को मिलता है। इनसे व्यापारिक संबंधों के साथ ही सांस्कृतिक संबंध भी थे। भारत की तरह क्रीट में भी मातृ पूजा का प्रचलन था। मोहनजोदड़ो में भेड़ की आकृति में दाढ़ी बताई गई है। सुमेर और बेबीलोन में भी बेलों में दाढ़ी बताई गई है। यानी सिंधु सरस्वती सभ्यता में एक भेड़ की आकृति मिली है जिसकी आकृति में दाढ़ी बताई गई है। और इसी तरह की विशेषताएँ सुमेर और बेबीलोनिया की जो सभ्यता थी वहाँ भी बेलों की आकृति में दाढ़ी बताई गई है। हड़प्पा की तरह सुमेरवासी अपने केशों को फीते से बांधते थे। हड़प्पा की तरह मिस्र मिस्र में भी कब्रों से लघु मक्खी के आकार की गुरियाँ प्राप्त हुई है। अतः इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमारी सभ्यता और संस्कृति का प्रभाव अति प्राचीन काल में भी विश्व की अन्य संस्कृतियों पर था। कौन कौन सी संस्कृतियों पर था? सुमेर में, बेबीलोन में, मिस्र में और आदि सभ्यताओं में हमारी हड़प्पाकालीन सभ्यता के अवशेष और इनके प्रभाव देखने को मिलते हैं। इस प्रकार आज अपने समझ चुके हैं कि सिंधु सरस्वती सभ्यता का कालक्रम कितना था, सिंधु सरस्वती सभ्यता कौन कौन से क्षेत्रों में विकसित हुई थी, कौन कौन से इसके प्रमुख केंद्र रहे थे, कौन कौन सी नदियों के मध्य हुई थी। सिंधु और सरस्वती नदियों के मध्य विकसित होने के कारण इसे सिंधु सरस्वती सभ्यता कहा गया। पहला स्थल हड़प्पा खोजे जाने के कारण इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। इस प्रकार हमने ये जान लिया कि यह सभ्यता कहाँ से लेकर कहाँ तक विकसित थी। इसके विस्तार के बाद आज हम जान चुके हैं कि सिंधु सरस्वती सभ्यता की प्रमुख विशेषताएं कौन कौन सी थी। स्थापत्य कला में हमने पढ़ा नगर नियोजन, विशाल स्नानागार, अनागार, जलाशय, स्टेडियम और विशाल गोदीवाड़ा के बारे में पढ़ा था। सिंधु सरस्वती सभ्यता की कला, लिपि और विज्ञान के बारे में भी पढ़ा था। कला हमें यहाँ की मूर्तियों, मुहरों, मणकों आदि पर देखने को मिलती है। लिपि भावचित्रात्मक थी जो आज तक पढ़ी नहीं जा सकी है। विज्ञान के क्षेत्र में शल्य चिकित्सा से परिचित थे यहाँ के लोग, धातु विज्ञान से भी परिचित थे, गुणा, जोड़, घटाव आदि गणितीय प्रक्रियाएं करते थे। आर्थिक जीवन आर्थिक जीवन का मुख्य आधार कृषि था, व्यापार भी होता था। बेबीलोनिया और मिस्र की सभ्यताओं से फारस से भी व्यापार होता था। उद्योग धंधे, बर्तन बनाने के उद्योग, मणके बनाने के उद्योग, वस्त्र बनाने के उद्योग और भी अन्य प्रकार के उपकरण बनाने के उद्योग प्रचलित थे। सामाजिक जीवन में समाज में कई वर्ग थे। परिवार सबसे छोटी इकाई थी, परिवार मातृसत्तात्मक होता था। धार्मिक जीवन में प्राकृतिक शक्तियों के उपासक थे। प्राकृतिक शक्तियों के साथ साथ पशु पूजा का भी प्रचलन था और धार्मिक जीवन में यज्ञ भी करते थे। राजनीतिक जीवन के कोई स्पष्ट प्रमाण नहीं मिले हैं, लेकिन फिर भी यहाँ की विशेषताओं को देखकर यह अनुमान लगाया जा सकता है कि किसी न किसी सत्ता का नियंत्रण था, इसी कारण इस तरह की व्यवस्थाएं बनाई जा सकती थी। इस प्रकार हम सिंधु सरस्वती सभ्यता के बारे में जानकारी हासिल कर चुके हैं। Thank you.